तो दोस्तों इस diwal ghadi में कुछ ऐसा प्रॉब्लम है कि यह घड़ी चलते चलते किसी भी समय रुक जाता है और जब हम इस घड़ी को हल्की सी हाथों से ठोकते हैं तो यह घड़ी फिर से चलना स्टार्ट हो जाता है और फिर कुछ घंटों बाद अपने आप रुक जाता है। तो दोस्तों इस video में मैं आप लोगों को यही बताने वाला हूं कि diwal ghadi में ऐसा प्रॉब्लम क्यों आते हैं और आप इस प्रॉब्लम को खुद से घर पर कैसे ठीक कर सकते हैं। तो नमस्कार doston, मेरा नाम है Amar और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel mechanical search. तो चलिए doston video को स्टार्ट करते हैं फटाक से। तो doston diwal ghadi के इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हमें क्या करना होगा, इसका जो मशीन है ना इसे बाहर निकालना होगा। तो हम यहाँ पर बैटरी निकाल लेते हैं और इसके कांटे को निकाल कर यहाँ पर जो मशीन अंदर लगा हुआ है ना उसे इस तरह से निकाल लेते हैं। अब doston इस तरह से निकाल लिए हैं। अब इसके बाद हम मशीन का जो ऊपर कवर है उसे निकालेंगे। तो doston इसे निकालने के समय आपको बहुत ही सावधानी रखना होगा, यह टूट भी सकता है। तो आपको क्या करना है, दो साइड लॉक होता है तो आपको किसी भी एक साइड हल्की सी उठाना है, फिर पिछले साइड का हल्की सी उठाना है, यानी कि आपको इधर उधर करते हुए दोनों तरफ से हल्की हल्की उठाते हुए इस तरह से आपको खोलना है, जिससे कि आपका घड़ी का जो कवर है वह डैमेज नहीं होगा। तो इस तरह से आपको इसका जो कवर है doston उसे निकाल लेना है। तो इस तरह से हमने निकाल लिया है doston। अब इसके बाद हम बात करेंगे कि इसका जो गियर होता है वह काम कैसे करता है। तो doston ये जो मैग्नेट वाला गियर होता है वह पहले घूमता है, उसके बाद सेकेंड वाला गियर घूमता है, उसके बाद जो थर्ड वाला गियर है जो कि सेकेंड वाला सुई लगा था वह घूमता है, उसके बाद चौथे वाला गियर घूमता है, उसके बाद अंदर में जो मिनट और आवर वाले जो घंटे लगे होते हैं, कांटे लगे होते हैं, जो गियर लगे होते हैं वह घूमता है। तो इस प्रकार से कार्य करता है। तो doston अब मैं यहाँ पर बता दूं कि ऐसा प्रॉब्लम घड़ी में क्यों आता है। तो doston इसमें जो गियर जितना भी लगा हुआ रहता है वह एक दूसरे के समय गियर घूमता है ना, वह बा-, बाकी का जो गियर रहता है वह संपर्क में रहता है, एक गियर दूसरे गियर को घुमाता है। अगर किसी कारणवश गियर एक गियर के साथ दूसरे गियर फंस जाता है तो उस कंडीशन में जो हमारा जो घड़ी होता है वह चल रहा होता है वह अचानक से रुक जाता है। और गियर के ऊपर इस तरह से आप देख सकते हैं नोक होता है। और doston ये जो नोक कभी-कभी टेढ़ा हो जाता है और यदि मान लो कि इस गियर का नो-, जो नोक होता है वह हल्की सी बेंड हो जाता है, टेढ़ा हो जाता है, तो उस कंडीशन में आप इसका जो गियर होता है वह एक साइड घूमने लगता है, यानी कि किसी भी एक साइड दबाव ज़्यादा होता है और घड़ी चलता रहता है और किसी भी अचानक समय रुक जाता है और हम उसे ठोकते ठोकते हैं तो वह जो गियर होता है, फंसा हुआ गियर होता है, वह साइज में आ जाता है, जिस कारण से फिर से चलने लग जाता है। तो कई बार ऐसा भी होता है कि जब हम घड़ी का repair करते हैं तो उस समय हम गलत तरीके से लगा देते हैं, जिस कारण से भी घड़ी चलते चलते रुक जाता है। तो इसमें चार गियर के लिए चार गड्ढे आपको देखने को मिल रहा होगा। इसका जो बैक कवर होता है ना, यहाँ पर यहाँ पर चार गड्ढे आपको देखने को मिल जाता है, जिसमें गियर का जो नोक होता है वहाँ बीचों बीच यहाँ पर फिट होता है। तो doston ये सारी बातें को आपको ध्यान में रखना है जब आप घड़ी का repair करें, आप उसको लगा रहे हैं। तो doston अब बात करते हैं इस प्रॉब्लम को सॉल्व करें तो करें कैसे।
तो आपको इस तरह से गियर है उसको बाहर निकालनी है। तो आप चाहे तो इसका जो नीचे में और गियर लगा हुआ है उसे भी निकाल सकते हैं, मगर हम इसका जो ऊपर का ही गियर है उसको निकालेंगे। और इस तरह से गियर को आपको किसी पुराने टूथब्रश की सहायता से साफ करना है। दोस्तों होता है ये है कि जो गियर होता है ना उसके बीच में अगर कोई कंकड़ आ जाए तो चल रहा जो घड़ी होता है वह कंकड़ के बीच में फंस जाने से घड़ी रुक जाता है। तो आपको इस तरह से पहले क्लीन कर लेना है सारी गियर को, और उसके बाद आपको क्या करना है, वापस से फिर से लगा देना है। तो चलिए हम जो गियर है उसको वापस से यहाँ पर फिट कर लेते हैं। तो इस तरह से आपको गियर को फिट करना है। और इसके बाद दोस्तों आपको एक काम और करना है, वो, वो ये काम है कि जैसे कि इसको बैक कवर होता है ना, वहाँ पर जो गड्ढे होते हैं उसमें आपको थोड़ा सा ऑयल का यूज करना है। आप किसी भी तरह का ऑयल यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पर कुछ बूंदे ऑयल का लेते हैं और इस ऑयल को हम चारों जो गड्ढे हैं उसमें इस तरह हल्की सी लगा लेंगे। दोस्तों ऐसा करने से क्या होगा, जब हम इस घड़ी को फिट करेंगे तो उस गियर का जो नोक होता है वह सही जगह में बैठ जाएगा। और दोस्तों आपको लगाते समय भी ध्यान में रखना है, सावधानी रखना है। आपको इस तरह से पहले बीचों बीच रख लेना है, आपको किसी भी एक साइड से पहले प्रेस नहीं करना है। आपको बराबर रखने के बाद दोनों अंगूठे और उंगली साथ इस तरह से प्रेस करना है। तो एक साथ में जो गियर जो इसका कवर होता है वह इसके साथ लग जाता है प्रॉपर तरीके से। आपको इस तरह से घुमाकर देख लेना है। अब यहाँ पर दोस्तों हम इसका टेस्टिंग करके देखेंगे तो हम यहाँ पर इसका जो सेकंड वाला सुई है ना उसे यहाँ पर लगाएंगे। तो हमने यहाँ पर लगा दिया। अब देख सकते हैं हमारा हमारा जो घड़ी है दोस्तों वह चल रहा है। तो इसका मतलब यह है कि इसका जो गियर है वह सही जगह में बैठ चुका है। तो दोस्तों इस तरह से आप अपने diwal ghadi का जो प्रॉब्लम है जो चलते चलते रुक जाता है और आप ठोकते हैं तो चालू जाता है, तो आप इस तरह से इसको गियर को साफ करके अच्छे से इसको प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपका घड़ी में कोई अन्य प्रॉब्लम है तो आप कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा, हम उस टॉपिक पर वीडियो ज़रूर बनाएंगे। तो चलिए तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।